Jharkhand में बड़ी सियासी उठापटक शुरू हो गई है। दावा किया जा रहा है कि राज्य की हेमंत सोरेन की सरकार को गिराने की कोशिश की जा रही है। आरोप लग रहा है BJP पर। सोरेन की पार्टी Jharkhand mukti morcha यानी कि JMM का आरोप है कि BJP Karnataka model अपनाकर उसकी सरकार को गिराना चाहती है। कांग्रेस भी मैदान में कूद पड़ी है। एक कांग्रेसी विधायक ने दावा किया है कि सरकार को अस्थिर करने के लिए उन्हें मंत्री पद और मोटी रकम का ऑफर किया गया था। यह आरोप Kolebira से कांग्रेस विधायक Bixal Kongari ने लगाया है। सोरेन सरकार गिराने की साजिश के आरोप में अब तक तीन लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है। आइए जानते हैं ये पूरा मामला क्या है। Jharkhand में JMM, कांग्रेस, आरजेडी की मिलीजुली सरकार है। कांग्रेस के एमएलए Bixal Kongari ने 25 जुलाई को यह आरोप लगाया कि उन्हें Jharkhand सरकार को अस्थिर करने के लिए एक करोड़ रुपए और मंत्री पद ऑफर किया गया। ये ऑफर कुछ अनजान लोगों ने उनसे कई बार संपर्क करके दिया। Kolebira से एमएलए Bixal Kongari ने इंडियन एक्सप्रेस अखबार को बताया कि तीन लोगों ने उन्हें आधा दर्जन बार संपर्क किया। उनका दावा है, तीन लोगों ने मेरी पार्टी के कार्यकर्ताओं के जरिए मुझसे संपर्क किया। उन्होंने बताया कि वो किसी कंपनी के लिए काम करते हैं। मैं उनसे ना मिलने की कोशिश करता रहा, लेकिन वो किसी ना किसी तरह से मिलने का रास्ता निकाल लेते। एक बार उन्होंने मुझे एक करोड़ रुपए से ज्यादा कैश ऑफर किया। मैंने तुरंत अपनी पार्टी के नेता आलमगीर आलम और Jharkhand कांग्रेस के इंचार्ज आरपीएन सिंह को जानकारी दी। मैंने सीएम Hemant Soren जी को भी इस बारे में सूचित किया। हालांकि Bixal Kongari ने यह भी कहा कि उनसे जिन तीन लोगों ने संपर्क किया था उनके चेहरे वो भूल चुके हैं, अब उन्हें पहचान पाना मुश्किल है। इस राजनीतिक हंगामे की शुरुआत कांग्रेस विधायक Bixal Kongari के दावे से एक दिन पहले ही हो गई थी। 24 जुलाई को रांची के एक होटल से पुलिस ने तीन लोगों को गिरफ्तार किया। उनके पास से भारी मात्रा में कैश मिला था। Jharkhand पुलिस ने दावा किया कि ये तीन लोग हॉर्स ट्रेडिंग, खरीद फरोख्त में शामिल हैं। लंबे समय से पैसों का प्रलोभन देकर सरकार को अस्थिर करने की कोशिश कर रहे हैं। इस गिरफ्तारी के बाद JMM की तरफ से BJP पर गंभीर आरोप लगाए गए। दावा किया गया कि BJP Jharkhand में Karnataka model लागू करना चाहती है। यहां पर विधायकों की खरीद फरोख्त करके सरकार गिराने की साजिश रची जा रही है। उधर BJP ने इन तमाम आरोपों को बेबुनियाद बताया है और उल्टे राज्य सरकार पर ही आरोप मढ़ दिए हैं। आपको बताते हैं कि गिरफ्तार किए गए लोग कौन हैं। पुलिस ने रांची के होटल से अभिषेक दुबे, अमित सिंह और निवारण प्रसाद महतो को गिरफ्तार किया। इसमें दो व्यक्ति सरकारी कर्मचारी हैं, वहीं तीसरा एक शराब कारोबारी है। पुलिस ने इन तीनों के पास से भारी मात्रा में कैश मिलने की बात तो कही, लेकिन कितना इसका खुलासा नहीं किया। पुलिस ने उनके खिलाफ आईपीसी की धारा 419 यानी कि आपराधिक साजिश में शामिल होना, 420 धोखाधड़ी, 124 ए राजद्रोह, 120 बी आपराधिक साजिश और प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट के तहत मामला दर्ज किया है। पुलिस इस मामले में नई नई बातें सामने आने का दावा कर रही है। आज तक की खबर के मुताबिक इस मामले में महाराष्ट्र BJP के दो विधायकों का नाम भी आ रहा है। विधायक हैं चंद्रशेखर राव और चरण सिंह। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार आरोपियों ने सरकार गिराने के इस पूरे खेल का खुलासा किया है। पुलिस का दावा है कि अभिषेक दुबे की कांग्रेस के 19 में से 11 विधायकों के साथ डील हो रही थी। उन्हें एक करोड़ रुपए एडवांस देने की बात हुई थी। अभिषेक दुबे कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, उमाशंकर अकेला और निर्दलीय विधायक अमित कुमार यादव के साथ दिल्ली भी गया था। उनके साथ अमित सिंह, निवारण महतो भी थे। दिल्ली एयरपोर्ट से जयकुमार नाम के एक व्यक्ति ने इन लोगों को रिसीव किया। तीनों कांग्रेस विधायक एक इनोवा कार से और बाकी लोग दूसरी गाड़ी से होटल के लिए रवाना हो गए। रांची से दिल्ली जाने के लिए विधायक अमित कुमार यादव का टिकट भी जयकुमार नाम के व्यक्ति ने भेजा था। जय कुमार महाराष्ट्र BJP विधायक का भांजा है। आज तक के मुताबिक पुलिस का यह भी कहना है कि कांग्रेस के दोनों विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी, उमाशंकर अकेला और निर्दलीय विधायक अमित कुमार यादव की दिल्ली में महाराष्ट्र के दो विधायकों से बैठक हुई। ये 16 जुलाई का दिन था। Jharkhand से आए विधायकों की महाराष्ट्र BJP विधायकों से मुलाकात जय कुमार ने करवाई। अभिषेक दुबे ने पुलिस को जो बयान दिया है उसमें यह दावा किया गया है कि इसी मुलाकात में कांग्रेस विधायकों को एक करोड़ रुपए एडवांस देने की डील हुई थी, लेकिन जब कांग्रेसी विधायकों को एडवांस पैसा नहीं मिला तो वे नाराज हो गए। मीटिंग के तुरंत बाद कांग्रेस विधायक रांची लौट गए। दैनिक भास्कर अखबार के मुताबिक कांग्रेसी विधायक इरफान अंसारी, उमाशंकर अकेला और निर्दलीय विधायक अमित यादव ने दिल्ली जाने की बात मानी है। उन्होंने कहा कि इरफान अंसारी को अपने पिता को देखने जाना था, अमित यादव को पत्नी का इलाज कराना था, इसलिए तीनों साथ गए थे। वहां किसी से भी मिलना जुलना नहीं हुआ। दो दिन में लौट आए। उन्होंने आरोपियों से किसी भी संबंध को नकार दिया। BJP का इस पूरे मामले में क्या कहना है? BJP पूरे मामले से पल्ला झाड़ रही है। इंडियन एक्सप्रेस अखबार की खबर के मुताबिक एक आरोपी निवारण प्रसाद महतो के सोशल मीडिया पेज से उसके BJP में सक्रिय होने का पता चलता है। हालांकि Jharkhand BJP के प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने निवारण महतो के BJP सदस्य होने की जानकारी न होने की बात कही है। सहदेव ने मामले में सीबीआई जांच की मांग की है। BJP नेता और राज्य के पूर्व सीएम babulal marandi ने इसे नौटंकी करार दिया है। उनका कहना है कि पुलिस को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके मामले की पूरी जानकारी देनी चाहिए। पुलिस ने अब तक इस मामले के कई पहलुओं के बारे में नहीं बताया है। पुलिस एक प्रेस विज्ञप्ति के जरिए तीन लोगों के हवाले से सरकार गिराने की साजिश की बात कह रही है। चूंकि सीबीआई की बात होने पर कहा जाएगा कि केंद्र में BJP सरकार है, इसलिए हाईकोर्ट के सिटिंग जज की अध्यक्षता में एसआईटी बनवाकर जांच कराई जाए।
मरांडी ने पुलिस को चेतावनी देते हुए कहा कि वो राज्य सरकार का टूल ना बने। Jharkhand के मुख्यमंत्री रह चुके BJP के babulal marandi ने एसआईटी जांच की मांग की है। अब मामला पुलिस के पाले में है। सिटी एसपी सौरभ ने दैनिक भास्कर अखबार से कहा कि पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। जांच में जो भी दोषी पाए जाएंगे उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। चूंकि इन आरोपियों पर दर्ज केस में भ्रष्टाचार निरोधक अधिनियम की धाराएं लगी हुई हैं, इसलिए अब डीएसपी स्तर के अधिकारी मामले की जांच करेंगे। पहले जांच का जिम्मा कोतवाली थाने के दरोगा कमलेश राय पर था। Jharkhand में विधानसभा का गणित भी जान लेते हैं। इक्यासी सीटों वाली Jharkhand विधानसभा में jharkhand mukti morcha यानी कि JMM के नेतृत्व में मिलीजुली सरकार चल रही है। सीएम है Hemant Soren. सरकार बनाने के लिए बयालीस सीटें चाहिए। Hemant Soren की सरकार में कांग्रेस, आरजेडी, एनसीपी और सीपीआई एमएल लिबरेशन शामिल हैं। सीटों की संख्या कुछ इस तरह से है। JMM 30, Congress 18, RJD 1, NCP 1, CPI ML liberation 1, कुल इक्यावन। BJP 26 सीटों के साथ प्रदेश की दूसरी सबसे बड़ी पार्टी है। आपके लिए तमाम जानकारी लाए हैं हमारे साथी अमित। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।